हेलो इस फ्रेंड्स आज हम शुरू कर रहे हैं एक नया सब्जेक्ट जो है डैट इस सी प्रोग्रामिंग इसमें आपको मैं शुरू से जो है सी लेंग्वेज क्या है कैसे इसका इंट्रोडक्शन हुआ कैसे डेवलप की गई और उसका दिरे-दरे करके हम लोग सी वे प्रोग्रामिंग जो खास बात होती है आज अगर आप कोई भी कोई भी एक प्रोग्रामिंग लेंग्वेज या जैसे अभी मैं आपको हूता हूं कि प्रोग्रामिंग कैसे की जाती है तो प्रोग्रामिंग में जो steps होते हैं लेखिए पहला तो क्या होता है कि जैसे आपके पास कोई problem है ठीक है और आपको उसका solution निकालना है उसका solution update करने के लिए आपको एक प्रोग्राम मराना है तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा सबसे पहले अगर आप लोग नहीं प लोग चार्ट बनाना आना चाहिए किसी क्योंकि फ्लोचार्ट क्या होता है इस में सब्सक्राइब करने मेरा इंट्रेस्ट नहीं रहता है लेकिन यह है कि बेसिक चीजे आपको पता होने चीजे तो आपको बहुत आसानी रहेगी प्रोग्रामिंग में कोई कहता है कि सब्सक्राइब करना होता है और आपको सब्सक्राइब करना होता है कि कुछी भी प्रॉब्लम को हमें कैसे solve करना है तो पहले आप उसको दिमाग में बना लिजे कि हम इस तरह solve करेंगे उसके बाद आप step wise उस चीज़ को लिख लिजे that is called algorithm आप step wise जो है उसका solution को लिख लिजे किस language में लिख लिजे simple English में लिख लिजे तो जब आपको flow chart बनाना आ जाएगा फिक algorithm बनाना आ जाएगा उसके बाद बात आती है कि आपको कोई भी एक programming language आनी चाहिए C है C++ है Java है जो भी language है जिसमें भी आपको mastery करनी हो ठीक है तो उसके बाद जब हम flow chart और algorithm बना लेते हैं तो फिर हम इसी step wise solution को हम उस programming language में लिखते हैं जिसको हम technical term बोलते हैं कि coding कर देते हैं मतलब हमारा coding से क्या होता है हमारा source program ready हो जाता है यह आई आपको बात समझ में कि यह steps होते हैं अगर आपको programming में mastery करनी है तो सबसे पहले flow chart जरूरी है flow chart मतलब देखिए वो symbol लिंबल पढ़ लिया कि इसमें input करेंगे इसमें process करेंगे वो तो ठीक theoretical पढ़ लिया अभी यह जो lecture की series है यह मैं आपको practical approach के साथ पढ़ा रहा हूँ तो flow chart मतलब आपने धिमाग में एक layout बना लिया आपने इसको package pen में बना लिया कि भाई हम इस तरह से इस problem को solve करेंगे पहली चीज़ दूसरी चीज़ उसी उनी उसी flow chart को हमने क्या क्या step wise लिख लिया तो flow chart और algorithm की videos already available है चैनल पे एरिया request है कि आप उसको refer कर लीज़े दो दो तीर दिर वीडियो है और उसके बाद हम लोग C programming में शुरू करेंगे तो जब आपने step wise solution बना लिया उसके बाद क्या करते हैं यानि कि यहाँ पे आपने सोचा यहाँ पे आपने उसको clearly mention कर लिया उसके बाद आप coding मतलब आपने यह जो solutions लिखा है जो steps लिखे हैं इसको किसी भी programming language में आप उसको programming क्योंकि हर programming language का अपना format होता है आपने कुछ standard rule होते है तो किसी एक programming language में जब आप उसको link देगे उसी को computer की line में computer language में software की line में बोलते हैं coding करना clear तो यह तो पहले basic चीज़ आपको समझानी थी और यह बहुत जरूरी थी अब हम लोग शुरू करते हैं तो C पे तो देखे C क्या है अच्छा एक acceleration हम आपको देंगे कि अगर आपको programming की line में अगर आपको आगे बढ़ना है तो किसी एक programming language में आप mastery कर लिजे बाकी language आप अपने आप सीख जाएंगे और mastery करने के लिए सबसे systematic और सबसे अच्छी language C language है अगर आपने C language अच्छे से सीख लिया तो आपको कोई और language सीखने में ज्यादा समय नहीं लगेगा आप यह आप समय लीजे ठीक तो अब हमनों शुरू करते हैं कि C language क्या है तो देखिए C क्या है C एक programming language है C is a programming language ठीक है और इसको कब डेवलप किया गया था इसको डेवलप किया गया था AT&T lab जो है USA में AT&T AT&T की जो bell laboratories थी बहुत famous laboratory है थी नहीं है बहुत famous laboratory है यह थीक है USA में इसको डेवलप किया गया था 1972 में clear और इस language को किस ने डेवलप किया था It was designed and written by a man named Dennis Richie इसको Mr. Dennis Richie ने Dennis Richie इन्होंने डेवलप किया था 1972 में USA की इस lab में clear तो इससे क्या हुआ कि in the late 70s C began to replace the more familiar languages of that time तो C जब C language डेवलप की गई तो इस language ने उस समय जो programming language यूज की जाती थी जैसे PL1 थी और आपका प्लेस होगी लोगों ने इसको यूज करना कम कर दिया छोड़ दिया और C का इस्तमाल करने लगे ठीक है अब इसके बात क्या हुआ कि फर्दर क्या हुआ कि जो और इससे older language थी C के पहले की जो language थी वो कौन सी language थी फोर्टरॉन थी फोर्टरॉन इसका फुर्टरॉन होता है formula translation फोर्टरॉन लेंग्वेज थी या PL1 थी ना तो इन सब को जो है और इससे क्या हुआ कि ओल्डर लेंग्वेज फोर्टरॉन फी या इसके बाद भी जो आई जैसे पास्कल आई पास्कल लेंग्वेज और आपकी APL आई ठीक है लेकिन चाहे C अपने से पहले की लेंग्वेज चाहे C अपने से बात की लेंग्वेज इन सब में जो है फाइनली C ही मोस्ट पॉपलर हुई C लेंग्वेज ये और आज की डेट में भी पॉपलर है ठीक है यह इंट्रोड़क्शन था C का कि C कैसे डेवलप की गई ठीक अब इसमें पॉपलर हो गई उसके अंदर इसके तीन जो कॉलिटी इस थी पहले क्या थी पहला था कि रिलाइबिल मतलब रिलाइबिल लेंग्वेज थी जो भी हम प्रोग्राम इसमें बनाते थे किसी प्रॉब्लम को सोलूशन आप्टेंट करने लिए तो जो हमारा डिजाइड आउट आगे सीखेंगे आपको देखिये आप से सीखते चले आएंगे और तीसरा क्या है कि मतलब user-friendly इस तो उस्टी इन तीन तो टीन क्वालिटी की विज़जा से रिलाइबिल सेंपिल और इसी ते इन से कि वैसे सी जो है इतनी ज्यादा पॉपलर हुई इसने अपने से पहले की लेंग्वेज को भी रिप्लेस कर दिया पीछे शोड़ दिया और अपने से उसके बाद जो डेवलप हुई पासकल है एपियल है उन सब जहीं सब में जो है C is the most popular language clear अब इसमें क्या होता है कि देखिए अब इसमें एक चीज़ यह आती है कि जैसे मान लिजे और language के हम बात करें ठीक है जैसे और भी languages जो programming languages जैसे C++ है ठीक है C sharp है Java है यह सब भी language है लेकिन C ने क्या किया इन सब को supersede कर दिया C superseded all these language ठीक है तो इसके कई reason थे इसके कई reason है ठीक है ना there are several reasons for this अब इसके reason के हम लोग बात करें कि क्यों इसको supersede कर दिया या क्यों लोग C को आज भी इन से बहतर मानते है उसके कई reason है अब इसको one by one करके discuss करते हैं कि पहला क्या है कि C++, C sharp और Java make use of a principle called object oriented programming मदलब C++ और C sharp और Java जो language है ये ओब बेस्ट है object oriented programming पीचर होता है oriented programming ठीक है तो ये जो तीनो language है ये object oriented programming principle यूज करती है program को organize करने के लिए to organize a program organize a program जबकि C में ऐसा कोई principle नहीं यूज होता है ठीक अब इसमें क्या है कि this organizing principle has lots of advantage to offer but even while using this organized principle one would still need a good hold over the language elements of C and the basic programming skill तो देखिए C++ C sharp या C hedge भोल लीजे या Java ये सब जो language थी ये उप बेस थी object oriented programming को ही short में OOP लिखते हैं लेकिन इस principle को use करने के बावजूद भी ये देखा गया कि user के पास C की basic programming skill होना ज़रूरी है basic programming skill C की बहुत ज़रूरी है उसके बाद अभी वो in languages को अच्छी तरह से इस्तेवाल कर पाएगा ठीक है तो इसलिए क्या advice की जाती है कि सबसे पहले आप C language सी को उसके बाद चाहे आप C++ कर लो चाहे आप C hash कर लो sharp कर लो चाहे आप जावा कर लो चाहे आप C के बाद आप ये तीनों कर लो कोई देखने आपको C language अच्छे तरहेंगे से आनी चाहिए ठीक है अलाकि इसमें आप ये कोगे कि सब जो है टाइम ज़्यादा बरबाद होगा पहले हम C सीखे पिर C++ सीखे बात आपकी सही है लेकिन टाइम बरबाद नहीं होगा क्योंकि C की अगर आपने प्रोग्रामिंग स्किल अच्छे से डेवलप की हुई है तो आपको C++ सीखने में 30% टाइम लगेगा आप ये समझ दिए अगर वैसे नॉर्मली आपको C++ अगर आप डारेट सीखने जाते हो और आपको 100 दिन लगते हैं और आप C सबसे पहले आपको सीखनी चाहिए और उसको उसमें अच्छी स्किल आपको डेवलप कर लेना चाहिए एक तो रीजन यह हो गया सेकेंड रीजन जो है अब सेकेंड रीजन पर आजाईए C की पॉपलर्टी वैसे सेकेंड रीजन क्या कहता है कि मेजर पार्ट्स ओपॉपलर आपरेटिंग सिस्टम लाइक विंडोज, यूनिक्स, लिनिक्स, अंड्रोइड और रिटेन इन C तो जो जनरली जो जनरली यूज आपरेटिंग सिस्टम है कौन-कौन से जैसे विंडोज हम सब मैक्सिमम, हम सब लोग विंडोज यूज करते हैं यूनिक्स यूज करते हैं लीनिक्स यूज करते हैं ठीक है और आपका एंड्रोइड यूज करते हैं ये सारे आपरेटिंग सिस्टम किसमें लिखे गया है ये आर रिटेन इन C लैंग्वेज ठीक है तो इसलिए and this is because even today one come to performance, speed of execution nothing beats C तो यह language इसलिए operating system इसलिए C language इसलिए C language देलफ किये गए है कि आज के समय में भी जब performance की बात होती है performance performance प्रोग्राम की किस से ना पी जाती speed of execution कितनी तेजी से how fast speed of execution तो आज की जेट में speed of execution की बात होती है performance प्रोग्राम की बात होती है तो C से बेटर प्रोग्राम और किसी का और C से fast और किसी का प्रोग्राम नहीं रन करता है तो nobody can beat C even on today इसलिए if one is to extend the operating system to work with new devices one needs to write device driver program these programs are exclusively retained in C बतलब कि ये तो android ये तो हमने आपको operating system का बता दिया even इसके अलावा जब आप किसी जब आपने computer के साथ कोई device कोई device आप attach कर रहे हैं तो उस device का आपको device driver program भी install करना होगा और ये device driver program C में लिखे जाते हैं तो इसलिए भी मैं आपको खली ये बता रहा हूँ कि C आज के समय में भी learn करना कितना advantageous है कितना beneficial है otherwise तो आज के समय में आप सुनेंगे कि ये सीख लो वो सीख लो वो तो पुरानी हो गई कुछ पुरानी नहीं अभी आप देखिए आप मेरे साथ इसको करिए ठीक है आप एक language आप अच्छी तरह से सीख लेंगे उसके बाद किसी दूसरी language को सीखने के लिए आपको दस से पंद्रा दिन से ज्यादा समय नहीं चाहिए होगा ठीक है अब तीसरा इसका जो रीजन है सीख इक पॉप्लरटी का वो यह है कि मोबाइल डिवाइसेज लाइक स्मार्टफोन और टैबलेट्स मतलब आज के समय में आप देख रहा है कि मैक्सिमम हर एवरीवन इस यूजिंग स्मार्टफोन और टैबलेट्स मतलब यह तो और डेली लाइफ में चीज़े आ गई है इसके अलामा कुछ दिवाइसेज जैसे माइक्रोवेव वाशिंग मशीन है डिश्टल कैमरा है वह भी दिन पर दिन और स्मार्टर होके जा रहा है ठीक है यह तो आदमी यूज करी रहा है उसके अलामा जो दिवाइसेज जैसे हम कि तो यह सब भी चीज़े यूज पहले भी यूज होती अब भी हो रही लेकिन अभी क्या है कि यह जो डिवाइसेज हैं यह दिन पर दिन स्मार्टर होते जा रहे मतलब डेली बेसिस प्रमेंट ने फीचर आते जा रहे हैं और पर्फॉर्मेस और ऑक्टिवाइस हो जा रह तो यह जो डिवाइसेंज हैं यह अगर आपकी smarter होती जा रही है मतलब advanced होती जा रही है मतलब इनकी performance better से better होती जा रही है और उनका यूज करना आसान से आसान होता जा रहा है तो इसमें किसका रोल रहता है इसमें एक है जो माइक्रोप्रोसर यूज हो रहा है वहाँ उसका second क्या है जो operating system आप use कर रहे है उसका और third जो important चीज़ है जो program उसमें embedded है जो ready-made program उसमें feed किये हुए है program embedded embedded मतलब उसी के अंदर जो built-in program है इनी तीन चीज़ों का main role रहता है micro processor का और कौन से आप operating system यूज़ कर रहे हैं और से program उसके अंदर embedded है ठीक तो इस program not only have to run fast but also have to work in limited amount of memory ठीक है तो no wonder that such programs are written in C with this constant on time and space C is the language of choice while building such operating system and program अब इन operating system of program को आप बनाते हैं तो सब देखे जब भी आप programming करते हैं दो चीज़े ही main होती है अभी जैसे उन्हें आपको speed of execution बताया था ऐसी समझे एक तो time program कितना time ले रहा है execute होने में और दूसरा space program store होने में कितनी जगह ले रहा है तो time और space analysis अगर आप करेंगे दूसरे language की C के साथ आप देखेंगे C is the best C is the best इसलिए भी यह सारे operating system यह embedded program यह सब C में develop किये जाते हैं तो आज भी C इतनी ही important बनी हुदी है ठीक अब next point पर आप आजाईए है ठीक है next point क्या है कि देखें इसमें हम लोग प्रॉफेशनल 3D computer games where the user navigates some object like a spaceship and fire bullets and आप सब लोग ने game खेला होगा जिसमें user जो है किसी fire ship को या bullet को या car को उस तरह से अपना वो navigate करा रहा है तो the essence of all such games is speed देखें फिर इसमें speed आ गई तो इसका मतलब कि जब आपको speed चाहिए then you have to write those program you have to develop that those games into c language ठीक है तो फिर जहां भी speed की बात आएगी c language का आपको कोई replacement नहीं मिलेगा इस वज़द से ठीक और पांचमा और जो last topic है कि at times one is required to very closely interact with the hardware devices since c provides several language elements that make this interaction feasible मालनी जी अगर कभी ऐसा जरुद पड़ता है कि user जो है hardware devices से hardware devices से interact करना चाहता है ठीक है तो user का hardware से connection या interaction provide करने के features सबसे बढ़िया c language में ही दिये हुए है c provides several language elements that make this interaction feasible without compromising the performance ठीक it is the preferred choice of the everyone तो देखे यह जो पांच point हमने आपको पता है कि c आज के समय में भी present date में भी इतनी popular क्यों है और जो लोग कहते हैं कि अरे भाई यह obsolete language है और हमको तो जावा आती है हमको तो फला आता है हमको टेक्वा बोली कि सही है लेकिन अगर मुझे सी आती है तो आई कैन लर्न एनी अधर लेंग्वेज्ज विदिन फ्यू डेस ठीक और बाकी सी की जो है तो पुरानी होगी तब भी हमारे syllabus में पढ़ाया जा रहा है सी पुरानी होगी तब भी गेट के completion में से question पूछे जा रहा है सी प्रोग्रामिंग होगी तब भी आई है उसमें प्यास्यू में जहां भी है ठीक है वहां पर सी के question आ जाते है भाई सी बहुत है यह आप समझ लीजे अगर आप ने सी में मास्टी कर ली यू कैन गो पर अनी लेग्वेज विदिन फ्यू बेंग्वेज इस लिए सी बेरी बच इंपॉर्टेंट और इसको आप मेरे लेक्चर के साथ साथ आप पड़ाई कीजे कहीं कोई प्रॉलम नहीं आएगी कोई कोई कंफ्यूजन ने डाउट होगा तो मुझे प्रेंशन कीजेगा मैं उसको दूर करूँगा आपको यह वीडियो कॉंटेंट आज का पसंद आया होगा अगर वीडियो कॉंटेंट पसंद आया तो प्लीज वीडियो को शेयर कीजे लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे और नोटिफिकेशन बेल को आउन कर दीजे ताकि जब भी नेक्स वीडियो डालेंगे उसकी इंफर्मेशन आपको तुरन ली जाए थैंक्यों